नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Kanhaiya GS World में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ठंडी के मौसम में यानी कि सर्दी के दिनों में बारिश क्यों होती है। जो यह दिसंबर का लास्ट या फिर जनवरी का शुरुआती वाला महीना होता है उसमें बारिश देखने को मिलती है। और पश्चिमी विक्षोभ किसे कहते हैं, जिसे इंग्लिश में Western Disturbance कहते हैं, आखिर यह क्या है, तो इन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। ठीक है, ठंडी का मौसम चल रहा है आजकल, तो बारिश हो रही है, तो क्यों होती है ये सब, इन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ बारिश की दृश्य आपके सामने दिखाई दे रहा है, पहचानिए इसमें आप कहाँ पर हैं। ठीक है, तो देखिए बारिश इस समय हो रही है खूब दबा करके। तो यदि आप आए हैं चैनल, चैनल पे पहली बार, तो यहाँ पर जो सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है इसे दबा दीजिए और बगल में घंटे वाले निशान को भी दबा दीजिए। ठीक है, और वीडियो पसंद आए तो यहाँ पर लाइक वाला बटन है, इसको भी दबा सकते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं। देखिए आपके सामने वर्ल्ड का मैप है, तो बारिश का वर्ल्ड से क्या संबंध है, यही तो संबंध है। ठीक है, बारिश क्यों होती है उसको जानने के लिए थोड़ा सा इसे समझिए। देखिए आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है अटलांटिक महासागर, कौन सा? अटलांटिक महासागर। और यहाँ पर दिख रहा है अपना प्यारा भारत। ठीक है, तो देखिए अटलांटिक महासागर से इस समय यानी कि ठीक है, तो देखिए अटलांटिक महासागर से एक जेट स्ट्रीम यानी कि बहुत तेज़ी से हवा चलती है अटलांटिक महासागर से, और वह पूर्व की दिशा में चलती है और यहाँ पर आती है तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा भूमध्य सागर, यानी कि भूमध्य सागर। तो भूमध्य सागर से यह आते वक्त जल उठा लेती है। ठीक है, ऊपर वाष्पीकृत जो जल आता है इसे उठा लेती है और इसी को ले करके बढ़ जाती है आगे। और जब आगे आती है तो इसके सामने पड़ता है भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये सब देश जो है इसके सामने पड़ते हैं। और जैसे ही यह हवा इस साइड यानी कि अपने पूर्व की ओर प्रवेश करती है, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इस वाले मैप में ठीक से दिखाई देगा, जैसे ही यह हवा इधर आती है तो इधर आते ही यहाँ पर खड़ा है हिमालय। हिमालय रोक देता है कि रुको रुको रुको, कहाँ जा रहे हो सभी लोग। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हिमालय है, यह रोक देता है और इधर से बारिश आ रही है। ठीक है, तो देखिए यह भूमध्य सागर, इधर से ऐसे ऐसे बारिश आ रही है। जैसे ही बारिश आती है हिमालय के पास, हिमालय के यह वाला भाग जो है इसे पाकिस्तान में हिंदू कुश पर्वत कहते हैं और यह वाला जो भाग है इसे हिमालय तो कहते ही हैं। ठीक है, और दोनों का जो यहाँ पर है इसे तिब्बत का पठार कहते हैं। तो बारिश देखिए यहाँ से आ रही है, तो यहाँ पर आते वक्त हिमालय इसे रोक देता है। हिमालय कुछ हिस्सों को यानी बारिश के अधिकतम हिस्सों को रोक देता है और जितने भाग रुकते हैं तो इधर जो अफगानिस्तान वाला भाग हुआ, पाकिस्तान का उत्तरी वाला मतलब पश्चिमी वाला भाग हुआ, उधर तो बारिश दबा करके होती है, लेकिन हिमालय खड़ा है एकदम ऊंचाई पर। हिमालय ऊंचाई के होने के नाते इस वाले पार्ट में यानी कि इधर वाले भाग में भी जो है मानसून का कुछ हिस्सा आ जाता है। यही वाला भाग जब भारत में प्रवेश करता है तो इसी को हम लोग कहते हैं कि ठंडी के मौसम में बारिश हो रही है, इसी को हम लोग कहते हैं पश्चिमी विक्षोभ। ठीक है, तो इस वाले मैप में देखिए थोड़ा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर पर्वत कहाँ पर है, ठीक है, यह हो गया हमारा हिमालय पर्वत, हिमालय पर्वत, ठीक है। तो इधर पाकिस्तान में आते ही इसका नाम हो जाता है हिंदू कुश पर्वत। और इधर से मानसून आ रहा है, और इधर से मानसून आ रहा है तो यह प्रवेश कर गया भारत में। जैसे ही यह भारत में प्रवेश किया तो हिमालय अधिक ऊंचाई पे है तो इस वाले हिस्से में आ जाता है, ठीक है, बारिश। तो बारिश जो है सबसे अधिक भारत में बात करें पश्चिमी विक्षोभ से तो सबसे अधिक बारिश पंजाब में हो जाती है, फिर उसके बाद हरियाणा में होती है, ठीक है। हरियाणा के बाद अपने उत्तर प्रदेश में भी आ जाती है, उत्तर प्रदेश के अलावा थोड़ा बहुत बिहार में पड़ जाती है। हालांकि यह वाली जो बारिश आती है मानसून की तरह एकदम दबा के वर्षा नहीं होती, एकदम झिमिर झिमिर, ठीक है, लुसुर लुसुर, एकदम धीमे धीमे मध्यम मध्यम वर्षा होती है, जिसे हम लोग कहते हैं कि फुहारा बरस रहा है। तो एकदम बूंदाबांदी होती है इस मौसम में। और यह जो मौसम है, इस मौसम का पानी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब पानी कैसे फ़ायदेमंद होता है समझिए। यहाँ पर यह वाला जो है, और इस समय यानी कि ठंडी के मौसम में जब यह प्रवेश करता है तो इस समय उत्तर भारत में यानी कि इस वाले इलाके में बोया रहता है किसका फसल, गेहूं का, ठीक है। तो यह वाला जो उत्तर वाला बेल्ट है तो इसमें गेहूं का फसल बोया रहता है। और गेहूं के फसल को ज़्यादा पानी होने की ज़रूरत नहीं होती, केवल एक दो पानी दो अपना गेहूं काट लो, ठीक है। तो इधर आता है तो उसमें पंजाब, हरियाणा, यूपी में गेहूं की फसल बोई रहती है, तो इसके लिए ये एकदम टॉनिक का काम करता है, एकदम फ़ायदे का काम करता है। इसलिए इस पश्चिमी वर्षा को हम लोग कहते हैं टॉनिक वर्षा, ठीक है। और देखिए यहाँ पर हिंदू कुश पर्वत तो यहीं पर रुका नहीं है, थोड़ा आगे तक चला गया है, ठीक है। तो यह जो आती है बरसात तो यहाँ पर हिमालय की ऊंचाई कुछ कम हो गई है, तो कम होने के कारण यहाँ पर भी ऐसे प्रवेश कर जाती है राजस्थान में। और इस बारिश को राजस्थान में क्या कहते हैं, मावठ वर्षा, ठीक है। तो अलग अलग उसका नाम है, तो राजस्थान में इसे मावठ वर्षा कर देते हैं। और उसी के बाद यहाँ पर देखिए राजस्थान में यहाँ पर एक अरावली पर्वत है, कौन से पर्वत है, अरावली पर्वत। और इधर है हिमालय की ऊंचाई कम, ठीक है। तो वर्षा इधर प्रवेश कर जाती है, तो यहाँ पर राजस्थान का जो थार वाला मरुस्थल है यहाँ पर भी वर्षा हो जाती है। तो यह दुनिया का एकमात्र ऐसा मरुस्थल है जहाँ पर वर्षा होती है। तो याद रखिए दुनिया में बहुत सारे मरुस्थल है, लेकिन यह दुनिया का एकमात्र मरुस्थल है जहाँ पर वर्षा होती है। और वर्षा होगी तो वहाँ पर जीव जंतु पक्षी पेड़ पौधे सब चीज़ रहेंगे, तो जनसंख्या भी रहेगी। तो इसीलिए दुनिया का यह एकमात्र मरुस्थल है जहाँ पर जनसंख्या भी निवास करती है, मतलब ठीक ठाक। तो यह राजस्थान है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत बातें समझ में आई होंगी। और यह जो वर्षा है, यह मात्र जो वर्षा होती है टोटल वर्षा की मात्र तीन परसेंट होती है, ठीक है। अस्सी परसेंट वर्षा की बात करें तो अस्सी परसेंट वर्षा इधर से होती है। देखिए यहाँ पर जो पश्चिमी यह वाला मानसून आता है ना, तो इस वाले मानसून को हम लोग क्या कहते हैं, दक्षिण पश्चिम मानसून। तो अस्सी परसेंट वर्षा तो इससे होती है, और यह जो पश्चिमी विक्षोभ जो आज हम बताएं उससे मात्र तीन परसेंट वर्षा होती है, ठीक है। तो मात्र तीन परसेंट इससे वर्षा होती है, और सत्तर परसेंट बात करें तो लौटते हुए मानसून से वर्षा होती है, ठीक है।
तो यहाँ पर जब मानसून लौटेगा तो यहाँ पर जो तमिलनाडु वाला तट है तो यहाँ पर लौटते हुए मानसून से ठंडी के मौसम में यहाँ पर वर्षा होती है। तो उम्मीद है आपको पश्चिमी विक्षोभ क्या है समझ में आ गया होगा और ठंड के मौसम में बारिश क्यों होती है वह भी कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। यदि समझ में आ गया है तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सब्सक्राइब वाला बटन है दबा दीजिए और यहाँ पर लाइक का भी ऑप्शन इसे भी दबा दीजिए और जो यहाँ शेयर वाला दिख रहा है इसे दबा करके अपने दोस्तों के पास लिंक को भेज दीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और देखते रहिए Kanhaiya GS world.